हेलो गाईज आप सभी का सुवागत है आपके अपने चैनल इन्फोर्मेशन अड़ा पे गाईज मेरे पाफ बहुत से मैसेज़िज एंड कोशन्स आ रहे थे कि सर हमें डियू के अंदर यानि देली यूनिश्टी के अंदर हमें स्पोर्स होटा की थ्रू एडमिसन लेना है और गाईज क्या इसके अंदर इलिजिबलेटी है क्या प्रोसेसिंग टाइम है और गाईज जो आपकी स्पोर्स एटिफिकेट है कब से कब तक वैलिड रहने वाली है ठीक है तो गाईज सभी इस वीडियो हम बात करने वाले है जो क्या होता है 3D round क Ariya होता है और गाई гaids कैसे marks का इस आपकी अलोट होते हैं स्पोर्स होटा के थूर सब कुछ गाई इस वीडियो हम बात करने वाले है तो गाई आपने अभी तक आमारे चैनल को सब्सक्राइम नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें विकोज आपका एक सब्सक्राइम मुझे मजबूर करता है और साथ-साथ मोटिवीट करता है आपको टाइम टू टाइम अपडेट करने के लिए क्योंकि आपके लिए बिल्कुल authentic और January लाता हूँ तो गाइस बीना देरी करते आगे बढ़ते हैं तो गाइस बात करें तो गाइस आपको first round के अंदर तो गाइस आपका CUET होता है यानि common unity entrance test ठीक है तो गाइस यह first round में होता है और गाइस कई candidate कह रहे हैं कि आपको कुछ नहीं करना सिर्फ आपकी sports certificate के ही ब्याब पर डियो के अंदर sports आपका admission हो जाएगा तो गाइस ऐसा नहीं है आपको normal candidate है या sports candidate है आपको किसी भी डियो के college के अंदर आपको admission लेना है तो गाइस आपको CUT यानी common university entrance test आपको देना पड़ेगा आप basic sports candidate है या normal candidate है तो गाइस first round के अंदर तो गाइस आपको CUT देना ही पड़ेगा आप अपने CUT के अंदर पूरा best दे ठीक है आप जो score लाना चाते है आप score लाए और गाइस मेरे पाइस ये भी बहुत questions आ रहते है कि sir हमने CUT की दुरान sports quota पे click नहीं करा तो गाइस वहाँ पे आपने click करा या नहीं करा कोई से matter नहीं करता आप देन आप CES के portal पे जाओगे वहाँ आपको गाइस बिल्कुल अच्छी तरह गाइस आपको sports quota पे click करना है देन गाइस आपकी sports certificate वहाँ पे आपको upload करनी है बात करें गाइस आपकी minimum sports certificate concurrency होनी चाहिए district medal, state medal, national medal, international medal तो गाइस आपके पास medals का जो मैंने बताई है district level पे, national level पे, state level पे, international level पे आपका medal है तो गाइस आप इसके अंदर apply कर सकते है यह जिनका इसके अंदर participate है position है तो गाइस आप इसके अंदर apply कर सकते है बट गाइस participation है तो गाइस आप इसके अंदर apply नहीं कर सकते है और गाइस मेरे पाई यह भी questions आरता कि sir हम तीन game के लिए apply कर सकते है और गाइस तीनो game के अंदर हमारा अलग-लग certificate लग सकता है तो guys आप जिस game से आप हो आपका उस game के अंदर पहले तो उस college के अंदर आपका game होना चीए जिस game के लिए आप जिस college के लिए apply करो and guys आप जब CUT के लिए आप farm apply करोगे तो guys आपको preference देखके बरने है आपको first college कौन सा देखना है second कौन सा है third कौन सा है fourth, fifth, sixth आपको preference देखके बरने है and guys आपको देखना है कि आप जिस college के लिए apply कर रहे हो उस college के अंदर आपका game है भी या नहीं भी है and guys ये आपको confirm कर लेना है कि जिस college के लिए मैं apply कर रहा हूँ उसके अंदर मेरा game है भी या नहीं भी है आपको guys individual कोई game है ठीक है जैसे कि athletics हो गया, fencing हो गया, boxing हो गया, wrestling हो गया, weightlifting हो गया तो guys इसके अंदर कोई सी भी college चल जाते हैं बट guys जो team event होते हैं जैसे कि football like football हो गया, basketball हो गया, volleyball हो गया, kabaddy हो गया तो उसके अंदर guys आपको अच्छी तरह आपको preference देखके बढ़ना है जिससे कि guys आपको अच्छी team मिल सके, then guys आप आगे performance अच्छी आप दे सके, ठीक है तो यह preference जो आपका है न guys यह main आपका यही decide करता है कि आप कोई से, first preference पे कोई सा रखते हो, second पे कोई सा रखते हो, third पे कोई सा रखते हो and guys वो आपके CUT की भ्याप पे होगा, then guys इसके अदर आपको sports टायल होगा, जो guys आपको CUT के बात करें, marks की, तो guys इसके अदर आपके 25% आपके CUT की रहेंगे and guys जो आपके sports की रहेंगे, 75 रहेंगे, sports के अंदर guys आपके sports active kit, आपके 25 की रहेंगे and guys then आपके जो sports style इसके अंदर होगा आपके fundamentals आपके skills आपके देखी जाएगी ठीक है तो वो जो रहेगा 50 marks करहेगा ठीक है तो guys आपको सीधा अभी पहले focus करना है CUT पे ठीक है आपको पूरा अपना best देना है CUT score आपको करना है पूरा का पूरा आप जितना कर सकते हो आपको करना है देन guys आप आके eligible होंगे sports style इसके अंदर आपको marks मिलेंगे sports style के अंदर आपको marks मिलेंगे फिर guys पूरा all over आपका merit बनता है फिर guys जो आपने college आपने feel की होते है and guys उसी हिसाब से guys इसके अंदर आपको alert होता है आपका college ठीक है and guys रही बाद marks कितों guys sports certificate कितों guys आपको पता लग जाते है तो guys आपको मैं इसी वीडियो के इसी डिस्क्रिशन हो guys आपको link उपलप करा दी जाएगा sports certificate का कि कौन-कौन सी sports certificate वाले इसके अंदर apply कर सकते है and guys आपके पास जो sports certificate है उसके कितने marks मिलने वाले यह तो हमें खुद ही पता लग जाता है and guys जो sports trial के जो marks होता है fundamentals होगी skills होगी basketball की आपके fundamentals होते है आपके skills होते है आपकी game जो भी game है आपका तो उसके जो trial के marks होते हैं वो guys पता नहीं लगते है and guys मेरे पास ये भी questions आरता कि sir अमारी जो sports certificate है कब से कब तक valid रहती है guys आपकी जो sports certificate है last day year तो यानि आपके last 3 साल के जो भी performance आपकी रही है district level पे, state level पे, national level पे तो guys उसी इसाफ से वैसे guys पिछले जो साल अब की बार जो करा था last 4 years के ले लिये थे minimum guys इसकी last day year 3 साल के इसकी sports certificate valid रहती है आपके पास sports certificate है तो guys आप इसके अंदर apply कर सकते है तो guys आपको मैंने बता दिया कि आपकी sports certificate कब से कब तक valid रहती है कौन कौन से sports certificate वाले इसके अंदर apply कर सकते है and guys जो आपका professional game है तो guys आपके पास उसी professional game का certificate है उसे में ही apply करें या दरवाइस आप apply ना करें क्योंकि guys आप मान के चलो आप cricket के लिए apply कर रहे हो और उसी के अंदर आप tennis cricket की आप वो लगा रहे हो tennis ball cricket की certificate लगा रहे है तो कहां से आप eligible हो गई नहीं हो गई ठीक है तो पहले तो guys आपके starting में first round में तो guys आपका CUT तो हो गई होगा जो candidates कह रहे हैं कि इसके अंदर आपका CUT नहीं होगा सिर्फ only for sports इस certificate के वियापे इसके अंदर आपका selection हो जाएगा and guys ऐसा बिलकुल नहीं है आपको CUT देना ही पड़ेगा and guys ऐसा बिलकुल नहीं है आपको पहले तो guys आपको CUT पे बिलकुल focus करना है ठीक है best score guys जो आप कर सकते हो वो करना है then guys आपको आगे की किरिये मैंने आपको बता दिये तो guys इसके अंदर कोई आपको mail और कुछ नहीं आता आपको इसकी CSS portal पे आपको देखना होता है कि आपको कब कितने बज़े आपको कौन से ground में reporting करने कितने बज़े कब कहां ठीक है तो यह सारी चीज़ गाई CSS portal पे दी जाती है तो guys वो भी guys आपको time to time time to time आपको अपडेट कर दिया जाएगा आपको मैं दुबारे कह रहा हूँ जो आपकी preference है college की वो ध्यान से आपको बरनी है ठीक है आपको पूरा college का जिस college के लिए आप apply कर रहे हो पहले तो guys आपको उस पर पता कर लेना है कि इस college के अंदर मेरा game है भी या नई भी ये seat है भी या नई भी ये चीज़े guys सारे आपको पहले ही पता कर लेनी है और guys आपको पूरा डियू का एडिमेशन का sports quota का पूरा doubt clear हो गया होगा तो guys जो अफ़ाइफ फैल रही है कि आपकी sports quota के थ्रू ही admission हो जाएगा तो guys इस अफ़ाइफ से बिल्कुल दूर है आपकी cvt आपकी marriage बनेगी and guys जो normal candidate sports आप मनू कहेंगे कि guys sir हम जो normal candidate है sports quota के थ्रू हम खेलना चाते हैं आपका admission हो गया हाँ guys आप admission आपने cvt के थ्रू ले लिया है ठीक है and guys आप बाद में game करना चाते हैं तो guys आप कर सकते कोई इसमें मनाई नहीं है कोई college नहीं कहता कि आप इसके दर ना खेले but guys ये condition होती है कि आप देखता है कि coach भाई ये इस game के लिए अच्छा है भी या नहीं ऐसे नहीं गुसा देते कि भाई तू भी खेले तू भी खेले पहले guys इसके लिए trial होता है आपको पूरा पहले परका जाता है कि आप इस game के लिए like है भी या नहीं भी ठीक है तो जो normal जो candidate इसके अंदर apply करना चाते हैं वो C.U.T. से भी उनका selection हो जाता है ठीक है तो guys आप जो sports candidate है या normal candidate है पहले तो guys आपको C.U.T. ही निकान लब पड़ेगा C.U.T. मेन है देन guys आगे की क्रिए आपको मैंने बातिया दिये क्या क्या इसके अंदर रहने वाला processing ठीक है तो guys आपको पूरा all concept criteria आपको समझ में आ गया होगा I hope guys आपका doubt के लिए मैंने पूरे करें और फिर भी इसके अलाब कोई doubt होता है तो guys comment session में comment करें तो guys इसको ज़्यादे ज़्यादा share करें and guys आपको वीड़ चलेगे तो इसको like करें ज़्यादे ज़्यादा and guys कोई doubt है तो comment session में comment करें आपका reply guys जुरूर तो गाइस इसको जादे जादे शीर करें एंड गाइस एक अपना टेलिग्राम चैनल भी ए स्पोर्स कोट आजोब्स के नाम से एंड गाइस आप टेलिग्राम में सर्च करते हैं तो गाइस आपको इस चैनल भी प्यार दिखाएं तो गाइस मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में जब तक लिए ठैंस फॉर वाच्चिंग जाएं जयवारत है वे ग्रेट डे